अपने अगली पिर्तिग्या में यानि कि नवी पिर्तिग्या में बापा साब ने हमें आधेश दिया है कि मैं सभी मनुष्य एक समान है इस विचार को मानूँगा अगर आप देखें तो हम जितने भी लोग इस धर्ति पर हैं पूरी मनुष्य जाती उसमें सारी समानता है हमारे पैदा होने का धंग एक है हम हसते हैं रोते हैं तो जो भावनाएं एक भारतिये की हैं जो भावनाएं एक अमरीकन की हैं एक बिटिश वासी की हैं इस्पेन वासी की हैं फ्रांस वासी की हैं जो एक महदीब के लोगों की हैं वही दूसरे महदीब के लोगों की हैं तो इंसान के रूप में अगर हम देखें मनुष्य के रूप में अगर हम देखें तो हम सब एक या सर्दी के समय में मुझे सुख मिलता है, तो ऐसा ही सुख दूसरे को भी मिलता है, वो किसी देश का हो, किसी संपरदाय का हो, किसी शेहर का हो, किसी गाओं का हो, किसी जाती का हो, किसी धर्म का हो, सब का, सब पर एक ही जासा उसका प्रमा पड़ता है, अगर धूप निकलत तरह से सुख देती है जैसे दूसरे को आक्सिजन जो मुझे जरूरी है वही दूसरे को भी जरूरी है इसलिए दुनिया में जो भी कुछ है हर मनुष्य पर उस चीज का एक जैसा प्रभाब पड़ता है इसलिए मनुष्य मनुष्य समान है और बाबा साब में बिलकुत सही कह कि मैं ऐसा जो भी कुछ करूंगा मनुष्य एक समाने इस बात में विश्वास रखूंगा और इसके विरुद्ध कोई भी बात होगी मैं उसे शिकार नहीं करूंगा तो हम सब मनुष्य एक समान है, इसके लिए हमें काम करना चाहिए, लिकिन अगर आप देखें, तो ये मनुवाद, ये ब्रहमरवाद, ये जितने भी संपरदाए हैं, इस सब मनुष्य में मनुष्य में भेद करते हैं, ये मनुष्य को एक नहीं मानते, ये कहते हैं, जो मेरी एक होते हुए भी भेदबाव, वन वेवस्था बनाके, जाती वेवस्था बनाके, मनुष्य मनुष्य में इतने घहरे भेद करती है, इतनी बड़ी खाई पैदा कर दी, जो आस तक पाटी नहीं जा पा रही है, जब सारे मनुष्य एक ही तरीके से पैदा होते हैं, जब से हुए, हम सब एक ही तो हैं, इसी मनुष्यता को, इसी समानता को हम लोगे सापित करें, इसी समानता को हम बढ़ाएं, मनुष्य की एकता को हम बढ़ाएं, और केवल मनुष्य नहीं, अगर हम देखें, तो बावत साब ने तो जिस धर्म को अपनाया, वो भगवान बुद साथ एक यह जैसा विवार होना चाहिए वहां तक की बात की तो मनुष्य मनुष्य एक है और इस एकता को इस समानता को बढ़ा है जा सके इसलिए बाबा साब ने बात कही लेकिन जैसा मैंने अभी कहा कि ब्रहमरबाद ने तो इतना फर्क कर दिया मनुश्य एक है लेकिन उस पर इतने प्रतिबंद लगा दिये और एक ऐसी वेवस्ता बना दी जिससे हम वर्णवाद कहते हैं आज कहते जरूर है कि वर्णवेवस्ता खत्म हो गई है लेकिन आप देख लीजिए जो हिंदू के सबसे बड़े नेता है गांधी गांधी भी वर्णवेवस्ता को मानते थे आज जितने भी ब्राह्मणवाद के लोग हैं वो सारे वर्णवेवस्ता को मानते हैं और वर्णवेवस्ता कायम है शाद इसलिए बापत साब डॉक्टर मेट करने वर्णव इन तीन जो वर्णवेवस्ता को मानता है जो मनुष्य मनुष्य में फर्क करेगा ही क्योंकि वर्ड व्यवस्ता एक ऐसी व्यवस्ता है जिसे हम कह सकते हैं कि चार मंजिला मकान है जिस उपर के मकान में ब्रह्मन उससे नीचे के मंजिल में सबसे उपर की मंजिल पर ब्रह्मन रहरा सब उसके नीचे की मंजिल पर छत्री है और उसके नीचे की मंजिल पर वैश है और उसके नीचे की मंजिल पर यानि सबसे नीचली मंजिल पर शुद्र रह रहा है यानि यही दबा, कुछला, शोशित, पेड़ित अनुसुचित जाती, जन जाती और अन्य पेशारवार जिसको कहते हैं ये पूरा का पूरा शुद्र समाज ही तो है ये पूरा का पूरा समाज सबसे में निचले मंजिल पर रहता है और ये मंजिल ये मकान ऐसा है जिसमें कोई सीड़िया नहीं है यानि कि जो जिस सिस्थर पर बैठा है वो वहीं बैटा है वो उपर नीची आज़ा नहीं सकता तो उन सारे स्यूणियों को अठा दिया गया असमानता का मनुश्य मनुश्य में भेद का ऐसा उधारान आपको कहीं नहीं मिलेगा तो बाबा साब ने कहा कि मनुश्य मनुश्य एक है मैं इस सुद्धान्त को मानता हूँ